lauki se paneer kaise banaen. तो जब आप ये बनाएंगे तो कोई भी पहचान नहीं पाएगा। तो चलिए हम इसको बनाने स्टार्ट करते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको एक lauki लेना है और जो lauki होनी चाहिए वो हमारी बिल्कुल ताज़ी होना चाहिए। lauki रखी हुई lauki का आप बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि उसमें जो बीज होते हैं और फिर वो बाद में रखी रखी थोड़ी टाइट हो जाती है, तो उससे हमारा पनीर सॉफ्ट नहीं बनेगा। तो आपको क्या करना है, आपको अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से lauki को ले लेना है, ठीक है ना। तो बस यहाँ पर मैंने एक lauki ली है और मैंने उसको बीच से कट कर लिया है और हम इसको अच्छे से इसका जो छिक्कल है वो हम इसका निकाल देंगे। तो इसको हमें विदाउट छिलके को, तो दोनों lauki को छीलने के बाद हम इसको बीच से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम lauki को दो दो भागों में काट कर अच्छे से लंबा लंबा काट लेंगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और स्किप मत करना बिल्कुल भी, तो आपको वरना पता नहीं लगेगा कि आपको जो lauki se paneer बनता है वो कैसे बनाया जाता है। तो ध्यान से आप पूरा वीडियो देखें, स्किप ना करें। तो ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर lauki को अच्छे से काट लिया है और उसको छील भी लिया है, उसके कॉर्नर भी निकाल दिए हैं। तो इन सभी चीज़ों का आप ध्यान रखें और स्टेप बाय स्टेप आप इसको पूरी तरह से देखकर बनाएं तो जो आपका पनीर है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। अगर आपके घर में कोई lauki नहीं खाता है तो जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो कोई भी मना नहीं करेगा, सारे लोग पूरी lauki को चट कर जाएंगे, क्योंकि हमने इसको पनीर का रूप दिया है। तो ये देखिए यहाँ पर काटने के बाद lauki को अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो खाने के साथ साथ सफाई भी बहुत ज़रूरी है, तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। जब आप इसको काटें तो बहुत अच्छे से धो लें। धोने के बाद इसको अच्छे से निकाल लेंगे। और अब हमें क्या करना है, इसके हमें छोटे-छोटे टुकड़े कर लेना है। तो अब हम इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन को नहीं दबाया है, तो पहले तो जल्दी जाइए बेल आइकन को दबाइए, ताकि जो मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सके और जो मैं इतनी सारी वीडियोस और रेसिपी बनाती हूँ उनको आप देख सकें। तो सारी रेसिपी बहुत ज़्यादा इजी और झटपट बनने वाली होती है। तो आप जल्दी से मेरे चैनल पर जाइए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। तो ये देखिए जो lauki है वो अच्छे से छोटे-छोटे पीसेस में काट ली है। अब हमें क्या करना है, इसको मिक्सी के जार में अच्छे से डाल देना है। तो हम इसको बिना मिल्क पाउडर के, बिना किसी मैदे के हम इसको बनाने वाले हैं और जो इसका टेस्ट है वो दुगना ही हो जाएगा। तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। तो ये देखिए ऐसा पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। चलिए हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो lauki को बिल्कुल अच्छे से पीसना है आपको, बिल्कुल पेस्ट बिल्कुल बारीक हो जाना चाहिए, तब आप इसको बंद करें। और फिर हम इसमें डालेंगे एक से दो चम्मच बेसन। तो इसमें हम एक से दो चम्मच बेसन को डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें बेसन का टेस्ट बिल्कुल नहीं आएगा। आप अगर बेसन नहीं डालना चाहते हैं, आपके पास चावल का आटा है तो आप उसको एक से दो चम्मच डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना ताकि सभी लोग इसको बनाकर खा सकें इतनी टेस्टी सी lauki की paneer. तो अभी तक तो आपके घर में अगर कोई lauki नहीं खाता है, जिसको बहुत ही ज़्यादा lauki से नफ़रत है, तो आप उसको इस तरीके से बनाकर खिला सकते हैं। उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, चाहे वो बच्चे हों, चाहे वो बड़े हों, चाहे वो बूढ़े हों, तो सभी को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो हो सके तो आप इसको पूरा देखें और स्टेप बाय स्टेप जिस तरीके से मैं बना रही हूँ आप उस तरीके से बनाएंगे तो आपकी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें कुछ और चीज़ों को डालेंगे जिससे ये हमारा पनीर है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हो। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस पेस्ट में थोड़ी सी red chilli powder, salt and थोड़ा सा हींग को डालना है जिससे कि उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आए। तो एक प्लेट में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑयल फैला देंगे, इसको अच्छे से लगा देंगे। फिर इसमें हमें क्या करना है, जो lauki का पेस्ट हमने बना कर रखा है उसको हम इसमें अच्छे से फैला देंगे। हो सके तो आप रेड चिली पाउडर की जगह आप कुटी हुई लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, उससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। और आप कोई से मसाले ऐड करना चाहते हैं तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं, जिससे हमारा पनीर बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए पेस्ट बनकर तैयार है। अब हम इसको क्या करेंगे, अच्छे से फैला देंगे और इसको फैलाने के बाद हम इसको रखेंगे साइड में। फिर चलिए उसकी अब हम कर लेते हैं दूसरी चीज़ की तैयारी। तो यहाँ पर इसको अच्छे से फैला दिया है। तो चलिए अब हमें इसके लिए आगे हमें एक और चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, तो चलिए हम उसको भी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको लेने हैं दो टमाटर एंड आपको लेना है उसके बाद टमाटर को अच्छे से धो लेना है, इनको हम अच्छे से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने टमाटर को अच्छे से काट लिया है। और एक बात याद रखें, जब आप lauki को पीसते हैं तो आपको उसमें क्या करना है, अदरक का एक टुकड़ा डालना है, जिससे कि जो हमारा lauki का पेस्ट है वो उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए यहाँ पर जो टमाटर का पेस्ट है वो बनकर तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है, कढ़ाई में ऑयल डालना है। जितना भी ऑयल आप खाना पसंद करते हैं, ज़्यादा या कम, आप उसी के अकॉर्डिंग ऑयल डालें। बस यहाँ पर मैंने तीन से चार चम्मच ऑयल को डाल दिया है। अब आपको क्या करना है, इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, साबुत मसाले। उसमें आपको क्या-क्या चाहिए चलिए मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर आपको लेना है दो तेज पत्ते, इसके बाद आपको लेना है जावित्री छोटा सा टुकड़ा, उसके बाद आपको लेना है दो लौंग और दो काली मिर्च, और हम इसमें और अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ी इलायची। तो अब हमें क्या डालना है इसमें, जीरा। तो सारी चीज़ें अच्छे से भुन जाने के बाद आपको क्या करना है, जो हमने टमाटर की प्यूरी बना कर रखी थी उसको हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो बस इसको आपको अच्छे से मिक्स करना है और लो से मीडियम फ्लेम में इसको अच्छे से कुक कर लेना है, ताकि जो इसका पेस्ट है वो अच्छे से बनकर तैयार हो। तो आप देख सकते हैं जो टमाटर है उसने अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले, जैसे कि इसमें क्या जाएगा, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक से दो चम्मच धनिया पाउडर, पनीर मसाला, और बस अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और इसमें डालेंगे थोड़ा सा चिकन मसाला। तो और यहाँ पर मैंने डाला है कश्मीरी लाल मिर्च को और थोड़ी सी हल्दी। तो आप मसालों को अपने अकॉर्डिंग ही रखें, तो आपको जितने मसाले खाना पसंद है आप उतने ही डालें। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि जो मसाला है वो हमारा अच्छे से भुनकर तैयार हो जाए। तो फ्रेंड्स, मैं हमेशा आपके लिए एक अच्छी अच्छी रेसिपी लेकर आती हूँ और आप कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। तो यहाँ पर हम मसाले को अच्छे से कुक होने देंगे, तो इसको हम ढक देंगे अच्छे से। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको ढक दिया है और बस एक से दो मिनट तक के बाद हम इसको देखेंगे। तो जब मसाला ऑयल छोड़ दे तो समझो आपका मसाला भुनकर तैयार हो चुका है। तो इस बात का आप ध्यान ज़रूर दें। तो आप देख सकते हैं अब इसकी जो ग्रेवी है उसको गाढ़ा करने के लिए हम इसमें एक चीज़ डालेंगे, वो है कि एक चम्मच बेसन। तो बस मसाले के बीच में होल करके आपको एक चम्मच बेसन डाल देना है और इसको अच्छे से पूरे मसाले में भून लेना है, जिससे जो कि हमारी प्यूरी है यानी कि जो हमारी ग्रेवी है बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी बनेगी, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आप एक बार इसको यूज़ कर कर ज़रूर देखें और बनाकर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी है। तो यहाँ पर इसके बाद हम इसमें थोड़ा और पानी डालेंगे, जिससे ये जो बेसन हमने डाला है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। इससे क्या होगा, हमारी ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी। तो इससे हमारी ग्रेवी में थिकनेस आएगी, जिससे हमारी जो recipe है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो ये देखिए, इसको पानी डालने के बाद अब हमें क्या करना है, इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। और आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स सभी के साथ शेयर कर सकते हैं, ताकि वो भी ये मज़ेदार recipe का लुत्फ़ उठा सके। अगर उनके घर में भी कोई lauki नहीं खाता है तो वो इस तरीके से बनाकर सभी को खिला सकते हैं। ज़्यादातर lauki खाना बच्चों को पसंद नहीं होता है, तो अगर आप उनको ऐसे बना कर देंगे तो वो बहुत ही जल्दी इसको चट कर जाएंगे। अब आपको क्या करना है, मसाले के बीच में एक कटोरी रख देना है और उसमें जो बैटर हमने प्लेट में फैला कर रखा था उसको हम इसके ऊपर रख देंगे और बस इसको हम अच्छे से ढक देंगे। अब आपको क्या करना है, सात से आठ मिनट तक इसको लो से मीडियम फ्लेम में अच्छे से पकने देना है। जब ये अच्छे से कुक हो जाएगा तो हम इसको निकालेंगे। तो बस अगर सात से आठ मिनट में आपका ये अच्छे से कुक ना हो तो आप इसमें एक दो मिनट और इसको अच्छे से पकाने के लिए रख सकते हैं। तो ये देखिए, हम इसको चेक कर लेंगे। अभी इसको टाइम है तो मैंने इसको दोबारा ढक दिया है। तो ये देखिए, इसको हम निकाल लेंगे क्योंकि ये अच्छे से पक चुका है। तो बस अब आपको क्या करना है, इसमें एक गिलास पानी डाल देना है पूरे मसाले में, ताकि जो हमारा ग्रेवी है वो अच्छे से बनकर तैयार हो। तो हम इसको कटोरी को निकाल लेंगे और बस हम इसको अच्छे से कुक होने देंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। तो बस हम इसको अच्छे से पकने देंगे।
तो उस जो प्लेट में हमने बैटर को अच्छे से फैलाया था वो ठंडा हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इसको अच्छे से कट कर लेना है। तो इसके हम आप पीसेस काट लेंगे, बिल्कुल पनीर के जैसे कट कर कर लेंगे। तो बस अब आपको क्या करना है, तो सारे पीसेस को काटने के बाद इनको अच्छे से उसी ग्रेवी में हम डालकर अच्छे से कुक करेंगे। बिल्कुल पाँच मिनट तक, इससे ज़्यादा नहीं करना है। और बढ़िया सी हमारी पनीर की यानी कि lauki se paneer की सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये जो सब्ज़ी है lauki se paneer की, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। मैं फिर से कहूँगी, आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना। जब आप इसको बनाएंगे तो आप खाते ही रह जाएंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये देखिए इस तरह के पीसेस कट कर तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए कितने बढ़िया पीस निकल कर तैयार हुए हैं। तो इसी तरीके से आपको बनाना है। तो ये देखिए <clears throat> सारे पीसेस बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसको ग्रेवी में डालेंगे, जो कि हमने ग्रेवी को अच्छे से पका कर रखा है। आप देख रहे हैं एक चम्मच बेसन से हमारी जो ग्रेवी है वो कितनी ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है। तो बस सारे पीसेस अब हम इसमें डाल देंगे। तो आपको मेरी ये recipe kaisi lagi hai comment में ज़रूर बताना। इसके बाद मैं आपको एक अगले वीडियो में एक नेक्स्ट recipe के साथ मिलूंगी। तो अगर आपको ये recipe पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करना और कमेंट तो ज़रूर करना। कमेंट कर कर बताना कि आपको मेरी ये recipe kaisi lagi hai. बस इसको डालने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको पाँच मिनट तक इसको अच्छे से लो फ्लेम में पकने देना है, क्योंकि सारी चीज़ें हमारी पहले से ही पकी हुई हैं, क्योंकि हमने जो बैटर है उसको अच्छे से पका लिया था पहले ही, और जो ग्रेवी है उसको भी अच्छे से हमने पका लिया था। बस आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपको लगे कि ग्रेवी ज़्यादा गाढ़ी हो गई है तो आपको उसमें पानी डालकर उसको पाँच मिनट तक लो मीडियम में अच्छे से बॉईल कर लेना है। तो आपकी टेस्टी सी lauki ki paneer बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए जो lauki ki paneer है वो हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। चलिए आप भी इस recipe को बनाइए, जल्दी से जाइए और सभी को बनाकर खिलाइए। तो मैं मिलती हूँ आपको एक नेक्स्ट recipe में नेक्स्ट वीडियो के साथ।